Once again good evening to all of you. और मैं आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। पहले उन पॉइंट्स को देखेंगे, फिर हम एक नया चैप्टर भी स्टार्ट करेंगे। इस बात को जरा समझना, इसके ऊपर छोटे छोटे से क्वेश्चन स्कूल्स वाले पूछ रहे हैं और आपके भी इसमें से डाउट्स हैं। नेट सेल्स में से हम माइनस करते हैं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। मान लेते हैं हमारी जो सेल है वो 10,000 रुपए की है, नेट सेल है 10,000 रुपए की और कॉस्ट है सिर्फ 6,000 की। मैं समझाऊंगा अभी आपको दोबारा, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। सेल्स 10,000 रुपए की है और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है 6,000, तो 10 में से 6,000 गए तो फाइनली कितने बचे, 4,000। इस 4,000 को बोलते हैं हम ग्रॉस प्रॉफिट। ये होता है ग्रॉस प्रॉफिट। इस फॉर्मूले के बेस पे आप बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर भी सकते हैं और पेपर में भी आएंगे क्वेश्चंस। अब जरा इन पॉइंट्स को देख लेते हैं, पेपर में क्या क्या आने के चांसेस हैं। पहला पॉइंट, एक एक वर्ड पर ध्यान देते हैं। नेट सेल्स क्या होती है? नेट सेल्स का पहले एक नाम और भी होता है, मैं वो नाम लिख देता हूं यहाँ पे। This is called revenue from operations. कुछ क्लासेस रह गई हैं आपकी और आप सबके एग्जाम्स भी बहुत नियर बाई हैं। एक एक पॉइंट बिल्कुल समझ के चलना। नेट सेल का एक और नाम होता है revenue from operation. Net sale का मतलब क्या होता है? नेट सेल का मतलब होता है, सबसे पहले आप लिखेंगे टोटल सेल्स, टोटल सेल्स में से माइनस करते हैं आप सेल्स रिटर्न। तो सीधा फॉर्मूला होता है total sales minus sales return, वो आ जाता है नेट सेल्स। और नेट सेल कितनी दे रखी है, 10,000। अब आगे चलते हैं, ये टोटल सेल का क्या मतलब होता है? टोटल सेल का क्या मतलब, दो ही तरह की सेल्स होती हैं, एक होती है कैश सेल, दूसरी होती है क्रेडिट सेल। आज ग्रुप में एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन डाल रखा था, अब आप इसके अकॉर्डिंग चलना। Cash sale plus credit sale होता है टोटल सेल्स, उसमें से माइनस करते हैं सेल्स रिटर्न। और सेल्स रिटर्न का एक और भी नाम होता है जिसको हम बोलते हैं रिटर्न। आप सब बताइए मुझे, रिटर्न इनवर्ड या रिटर्न आउटवर्ड? <clears throat> जल्दी से बताइए, रिटर्न इनवर्ड होता है या आउटवर्ड?
तो इसका दूसरा नाम होता है return inward. Very good everyone. चलिए ये बातें आपको पता है। यहां से हम कहां पहुंच गए? रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, हम पहुंच गए नेट सेल्स पर। सेकंड स्टार क्या लिखा है? सेकंड लिखा है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। अब सर ये क्या चीज होती है cost of goods sold? Cost of goods sold का मैंने आपको फॉर्मूला पहले भी बताया था। इसका फॉर्मूला होता है ओपनिंग स्टॉक। एक फॉर्मूला तो आपको दिख रहा है, एक फॉर्मूला क्या है? Net sales minus COGS is equal to gross profit. एक फॉर्मूला तो यहां से बन जाएगा। दूसरा फॉर्मूला होता है ट्रेडिंग अकाउंट से। ट्रेडिंग अकाउंट से हम ओपनिंग स्टॉक ले लें, उसमें हम प्लस कर दें नेट परचेजेस। नेट परचेजेस का मतलब total purchase minus purchase return plus direct expenses. और आप सब बच्चों को दोबारा याद दिला देता हूं, डायरेक्ट एक्सपेंसेस की जो लिस्ट है उसको 200% याद कर लेना। सिर्फ 12 ही एक्सपेंस है, because यही गलत कराएगा पेपर में। मैंने नोट्स भेजे थे, उसमें डायरेक्ट एक्सपेंसेस की कुछ लिस्ट है, उसको जरूर याद करेंगे, जैसे wages, freight inward, carriage inward, cartage inward, factory expenses, octroi, ये सारे खर्चे थे। Carriage on purchases minus closing stock, minus closing stock, तो क्या आ गया? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ गया। ये इसका फॉर्मूला होता है। तो कॉस्ट हमारी कितनी है? 6000। बेटा ये मैं फाइनल अकाउंट्स के बारे में सब कुछ डिस्कस कर रहा हूं आपसे, एक टॉपिक आने वाला है, don't worry. Gross profit आ गया 4000। ये फाइनल अकाउंट्स के सारे क्वेश्चंस हैं। इस ग्रॉस प्रॉफिट में से हम आगे चलते हैं, इसमें से हम माइनस करते हैं ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। कुछ स्कूल्स में और कुछ पेपर्स में मैंने देखा है वन मार्कर क्वेश्चन आ रखे हैं, वन मार्कर क्वेश्चन आ रखे हैं। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस ये क्या होते हैं? अगर कोई इनकम है, कौन सी इनकम? Operating income. अभी मैं सब बताता हूं आपको। एक्सपेंसेस माइनस करेंगे, इनकम प्लस करेंगे और उसके बाद जो आंसर आएगा, मान लेते हैं एक्सपेंसेस हैं 2000 के और इनकम है 500 रुपए की। एक्सपेंसेस क्या करोगे आप? माइनस, इनकम क्या करेंगे? प्लस। तो बताओ कितना आंसर आया? ये आंसर आया 2500। अब आपको पता लग जाएगा मैं ये कौन सा टॉपिक करा रहा हूं। ध्यान से देखो यहाँ पे क्या लिखा है, इसको बोलते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट। ये क्वेश्चन आने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं स्कूल्स के अंदर कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट कैसे निकालते हैं। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट ऐसे निकालते हैं, 1 मार्क की थ्योरी आएगी और 1 मार्क का प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी आएगा, 2 मार्क्स कवर हो जाएंगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट, अब ये क्या होता है सर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, जरा यहाँ चलते हैं, देखो जरा ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, मैं यहाँ लिख देता हूं ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। ये क्या होते हैं? ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस का मतलब होता है जो भी खर्चे आपके बिजनेस में होते हैं, बिजनेस के खर्चों को क्या बोला जाता है? Operating expenses. जो भी आपको समझ आता है, जैसे बिजनेस में क्या डेप्रीसिएशन लगती है? यस, तो ये ऑपरेटिंग हो गया। बस जो भी बिजनेस में खर्चे होते हैं, क्या बिजनेस में हम रेंट देते हैं? यस। क्या बिजनेस में हम सैलरी देते हैं? यस। और भी जो भी आपके दिमाग में आ रहा है, बिजनेस के अंदर क्या हम इलेक्ट्रिसिटी बिल देते हैं, वाटर बिल देते हैं, सारे बिजनेस के खर्चे कौन से होते हैं? Operating expenses. तो ये ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होते हैं। बहुत बड़ी लिस्ट है, हम लिस्ट नहीं लिख रहे इसको। फिर इनकम प्लस करते हैं और लास्ट में क्या आ जाता है? Operating profit. मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा तब आपको क्लैरिटी हो जाएगी सर क्या है। इसमें से फिर हम माइनस करते हैं जो फालतू खर्चे होते हैं, नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। ये थे ऑपरेटिंग, ये थे नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, फालतू खर्चे। मान लेते हैं फालतू खर्चे हैं 600 रुपए के, प्लस नॉन ऑपरेटिंग इनकम, फालतू इनकम मान लेते हैं फालतू इनकम है 400 रुपए की। बताओ मुझे कितना आंसर आया। पहले तो ये बताओ आंसर कितना आया, जल्दी जल्दी बताएंगे कितना आंसर आया। 2300। और सर इसको आप बोलते हैं नेट प्रॉफिट, ये बोलते हैं नेट प्रॉफिट। अब आपको समझ आ जाना चाहिए नेट प्रॉफिट हम कैसे बनाते थे। हम बनाते थे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से। और जल्दी से बताओ ग्रॉस प्रॉफिट कहाँ से निकलता था? ग्रॉस प्रॉफिट निकलता था ट्रेडिंग अकाउंट से। इसका मतलब ट्रेडिंग अकाउंट से P&L account के बीच में भी कुछ होता है।
ट्रेडिंग आपको पता है, P&L आपको पता है, बट इन दोनों के बीच में एक चीज होती है जिसे बोला जाता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट। और सिर्फ वन मार्कर क्वेश्चन आता है, इसके अंदर कुछ नहीं करना। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है आपको क्या करना है, ये याद करना है बस कि नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस क्या होते हैं। बस जिस बच्चे को नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस याद रहे वो समझ जाएगा। नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस सिर्फ 4-5 होते हैं जो बिजनेस के खर्चे नहीं होते। नॉन ऑपरेटिंग का मतलब जो बिजनेस के खर्चे नहीं होते, जैसे लॉस बाय फायर, बेटा आग लग गई, चोरी हो गई, तो इसके जो नुकसान हुआ वो हमारा बिजनेस का खर्चा नहीं होता, नॉन ऑपरेटिंग होता है वो। और बताता हूं, डोनेशन, डोनेशन, चैरिटी, डोनेशन देना, चैरिटी देना कोई हमारा बिजनेस का खर्चा नहीं होता, हम अपनी इच्छा से वॉलेंट्री दे देते हैं, बट हमारे बिजनेस का ऐसा कोई खर्चा नहीं होता। और बताता हूं मैं आपको, loss on sale of assets, बस आपको ये एग्जाम्पल्स याद रखने हैं, loss on sale of assets. और एक और example, interest on loan, interest on loan. ये होते हैं नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। बस 4 एक्सपेंसेस हैं, आपको इनको चारों को याद रखना है। मैं अभी बताता हूँ, कशिश सचदेवा ऑपरेटिंग इनकम सब कुछ बताएंगे आपको। फिर हम चलते हैं non operating income. Non operating income यानी सर ये कुछ फालतू इनकम होती है, ये फालतू इनकम होती है जिसका आपके बिजनेस से कोई मतलब नहीं है। मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, सुनना मेरी बात ध्यान से। यहां पे मैंने स्टार डाला और मैंने यहाँ पे लिखा ऑपरेटिंग इनकम। ऑपरेटिंग इनकम मतलब जो मेरे मेन बिजनेस की इनकम होती है। ऑपरेटिंग का मतलब होता है ऑपरेशंस, ऑपरेशंस का मतलब बिजनेस, जो आपकी मेन बिजनेस की इनकम होती है। I repeat, main business की इनकम। और ये लिखा है नॉन ऑपरेटिंग इनकम यानी कुछ फालतू इनकम। मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, आप मुझे बच्चे बताना जरा, आप सबको पता है मेरा किस चीज का बिजनेस है?
मेरा बिजनेस है ट्यूशन क्लासेस का और मेरा बिजनेस है सीए के जो क्लाइंट्स होते हैं उन क्लाइंट से हम प्रोफेशनल फीस लेते हैं। ये दो चीजों का मेरा बिजनेस है, ये आप सबको पता है। मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, ट्यूशन फीस, जो मुझे ट्यूशन फीस मिलती है, आप सब बच्चे ध्यान से बताओ, ट्यूशन फीस नॉन ऑपरेटिंग है मेरे लिए या ट्यूशन फीस ऑपरेटिंग है? जी your done बेटा, सब बच्चे बताएं सोचकर, अभी आपको खुद समझ आ जाएगा। Very good very good, 6 students के आंसर बिल्कुल सही हैं, वेरी गुड बेटा। बाकी सब बच्चे बताओ जल्दी जल्दी। नील, और कौन कौन है हमारे साथ? सृष्टि, यश जी। तो आप सबको पता चल गया ट्यूशन फीस किस चीज का एग्जाम्पल है। ट्यूशन फीस एग्जाम्पल है ऑपरेटिंग इनकम का। अब मुझे एक बात बताओ, ये जो सीए के क्लाइंट्स हैं इनसे हम प्रोफेशनल फीस लेते हैं, प्रोफेशनल फीस, तो ये भी हमारी क्या बन गई? Operating income. ये भी हमारी क्या बन गई? Operating income. But question ये है, ये सारा पैसा, ट्यूशन फीस का पैसा और प्रोफेशनल फीस का पैसा, ये सारा पैसा मैं अपने पास नहीं रखता, ये सारा पैसा मैं डिपॉजिट कर देता हूं बैंक के अंदर। बेटा बैंक में क्यों डिपॉजिट करते हैं, जरा सोच के बताओ। ये पैसा मैं बैंक में डिपॉजिट करता हूं और बैंक से मुझे क्या मिलता है? बैंक से मिलता है मुझे इंटरेस्ट रिसीव्ड। अब क्वेश्चन ये है कि सर ये जो इनकम है, ये इनकम मेरी ऑपरेटिंग है या नॉन ऑपरेटिंग? अब आप बताओ बेटा, इंटरेस्ट की इनकम मेरी ऑपरेटिंग है या नॉन ऑपरेटिंग? तो मैं आंसर आपको बता देता हूं और बच्चों को मेरी बात समझ आ गई है। Interest received on investment, very good, ये हमारी कौन सी इनकम है? नॉन ऑपरेटिंग इनकम, क्योंकि ये मेरे बिजनेस की नहीं है, मुझे अलग से ब्याज मिलता है। ऐसे ही अगर मुझे कहीं से रेंट रिसीव हो रहा है तो वो रेंट भी इधर आ जाएगा। जैसे यहां लिखा था लॉस ऑन सेल, अगर बाई चांस प्रॉफिट हो गया, profit on sale of assets, तो ये भी मेरी क्या हो गई? Non operating income. और कई बार डिविडेंड मिलता है, जैसे इंटरेस्ट मिलता है बैंक से, ऐसे डिविडेंड मिलता है शेयर्स के ऊपर।
तो डिविडेंड ये भी हमारी कौन सी इनकम हो गई, नॉन ऑपरेटिंग इनकम। अब मैं कंक्लूड करने जा रहा हूं, आपने 11th class के अंदर बस 4 एग्जाम्पल ये याद रखने हैं, 4 एग्जाम्पल ये याद रखने हैं। और पेपर में आपसे क्या बोला जाएगा, पेपर में बोला जाएगा आपको, एक तो पूछा जाएगा 1 मार्कर में क्या ये नॉन ऑपरेटिंग है या नहीं है, 1 मार्कर क्वेश्चन इसके लिए आएगा एग्जाम्पल्स का। 1 मार्कर आएगा, वो बोलेंगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालो, ये दूसरा क्वेश्चन आएगा। अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालना बड़ा आसान, एक तरीका तो ये है, यहां से चलो सीधा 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 चलते जाओ और यहां पे रुक जाओ। एक तरीका तो ये है, सीधा सीधा माइनस करते जाओ, बस सीधा कहाँ पहुंच जाओगे, ऑपरेटिंग प्रॉफिट। क्या हम सर यहां से उल्टा भी चल सकते हैं? सोचो आप, क्या हम नेट प्रॉफिट से उल्टा भी चल सकते हैं? बताओ यस और नो। क्या रिवर्स कैलकुलेशन भी पॉसिबल है? यस। बस जब रिवर्स कैलकुलेशन होगी, जब आप उल्टा चलोगे तो सब कुछ उल्टा कर देना। नॉन ऑपरेटिंग इनकम प्लस है, आप उल्टा चल रहे हो, आप उल्टा चल रहे हो, तो नॉन ऑपरेटिंग इनकम को क्या कर देना, minus. Non operating expenses minus होते हैं, बट क्योंकि आप रिवर्स चल रहे हो तो आप कर देना प्लस। तो डिपेंड करता है पेपर में किस तरह से क्वेश्चन आएगा, इनडायरेक्ट आएगा या डायरेक्ट आएगा। और इस बेस पर ये एक आपके 2 मार्क्स यहाँ पे कवर हो जाएंगे। एक क्वेश्चन भी आपको करा देता हूं मैं, आ जाओ जरा फटाफट बेटा। जितने भी डाउट्स होते हैं आप सब बच्चे कॉमन ग्रुप में डाला करो और कोशिश करा करो बाकी सारे स्टूडेंट्स उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। उससे 2 बेनिफिट मिलेंगे, आपको भी कॉन्फिडेंस आएगा। ये जो मैंने आपको टॉपिक पढ़ाया है ये पेज नंबर है 19.31। कशिश, कमीशन ऑपरेटिंग होता है 19.31। और यहाँ पे एक बच्चे ने पूछा है सर कमीशन रिसीव्ड, ये देखो कमीशन रिसीव्ड कहाँ लिखा है, ऑपरेटिंग इनकम। तो कमीशन ऑपरेटिंग इनकम का पार्ट होता है। इस पेज को थोड़ा सा पढ़ेंगे और उसके बाद हम क्वेश्चन पे आएंगे। ये देखो, ये रहा टॉपिक जो आप मेरे से पूछ रहे थे, सर आप कौन सा टॉपिक पढ़ा रहे हो। टॉपिक है ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट। चलिए फटाफट चलते हैं क्वेश्चन पर। एक क्वेश्चन ही आना है पेपर के अंदर और वही कर लेते हैं सीधा। क्वेश्चन नंबर, चैप्टर है 19 और उसका क्वेश्चन नंबर मैंने आपको पहले मार्क भी कराया था। क्वेश्चन नंबर है 10, क्वेश्चन नंबर 10, 19.59। अदिति जो आपने क्वेश्चन पूछा था वो यही क्वेश्चन है, तो इसके साथ साथ आपका डाउट भी क्लियर हो जाएगा।
From the following figures calculate, क्या पूछा गया है? Operating profit. Operating profit दिया है और क्वेश्चन में पहला ही पॉइंट क्या है? Net profit. Net profit दे रखा है 1 लाख। जल्दी से बताओ नेट प्रॉफिट दे रखा है बेटा, डायरेक्ट मेथड लगाऊं या इनडायरेक्ट? आप मुझे बताओ। नेट प्रॉफिट दिया है क्वेश्चन में, डायरेक्ट लगाऊं या इनडायरेक्ट, बताएं जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 10, फटाफट मुझे बताओ डायरेक्ट लगाऊं या इनडायरेक्ट। वेरी गुड, तो आपको इतनी बात समझ आ गई, हम इनडायरेक्ट चलेंगे। और इनडायरेक्ट में हमें क्या करना है, नेट प्रॉफिट के अंदर यहाँ लिख देते हैं नेट प्रॉफिट, इसमें माइनस करेंगे हम, माइनस क्या करेंगे, नॉन ऑपरेटिंग इनकम, और प्लस करेंगे नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस। अपने आप कहाँ पहुंच जाएंगे हम, बस प्लस माइनस करके एक्सपेंसेस प्लस करेंगे और इनकम माइनस करेंगे तो हम कहाँ पहुंच जाएंगे, ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अब आते हैं आगे, नेट प्रॉफिट आपको दिया हुआ है, इसको मैं थोड़ा सा ऐसे कर देता हूँ। नेट प्रॉफिट आपको दिया हुआ है 1 लाख रुपए। चलिए अब ढूंढते हैं क्वेश्चन के अंदर, आराम से ढूंढना, ये एग्जाम्पल दे रखे हैं। पहला लिखा है gain on sale of machine. बेटा गेन मतलब profit on sale of machine, ये क्या है हमारी non operating income. Non operating income क्या होती है, माइनस। कितना है गेन, 15,000। फिर लिखा है डोनेशन, आपने डोनेशन दी है, ये देखो डोनेशन होती है हमारे non operating expense, non operating expense होता है प्लस, तो डोनेशन प्लस कर देते हैं 2,000। रेंट रिसीव, रेंट रिसीव ढूंढो, ये रहा रेंट रिसीव। रेंट रिसीव क्या होती है, नॉन ऑपरेटिंग इनकम। क्या करना है, माइनस करना है, कितना है 10,000। लास्ट में लिखा है इंटरेस्ट ऑन लोन, कहाँ गया, ये रहा। इंटरेस्ट ऑन लोन क्या होता है, नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस, और नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस को आपने क्या करना है, प्लस, क्योंकि हम इनडायरेक्ट मेथड यूज कर रहे हैं 20,000। और ऐसा करने से आप कहाँ पहुंच जाओगे, ऑपरेटिंग प्रॉफिट पर। और फटाफट देखते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना आ रहा है। 1 लाख में से 15,000 गए 85, 85 में से 10 गए 75, 75 और 22, 75 और 22 कितना होता है, ये आ गया 97,000। This is called operating, final answer आया आपका 97,000। This is called operating profit.
बस इतना ही करना है आपको, 2 मार्क्स इसमें कवर हो जाएंगे। एक्सपेंसेस और इनकम याद रखना, फॉर्मेट याद रखना, इनडायरेक्ट मेथड खत्म। बेटा पहले बताइए, is it clear to all of you? मैं आगे चलना चाहता हूं आपके साथ जी, फटाफट। Is it clear to all of you? मैं आपको स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका, या मैं आपको क्लास के नोट्स भेज दूंगा जी। मैंने जो जो लिखा है ये सब आपको मैं भेज दूंगा क्लास के नोट्स। और मैं यहाँ लिख देता हूँ, ऑपरेटिंग इनकम में एक बच्चे ने मेरे से पूछा था कमीशन, तो कमीशन भी क्या हो गई हमारी ऑपरेटिंग इनकम जी। बेटा आपको मैं बता देता हूँ, वैसे क्लास रिकॉर्ड भी हो रही है, 11th के अंदर आप कुछ चीजें गलत पढ़ रहे हैं, क्योंकि हमारे स्कूल के अंदर ऐसी चीजें डिस्कस करी जाती हैं और मार्क्स हमें वैसे ही मिलते हैं, तो इसलिए गलत है तो गलत चलने दो। बट डेफिनेटली 12th में मैं आपको CBSE के बोर्ड एग्जाम्स होते हैं, तो जो CBSE बताएगी वो मैं आपको क्लियर करूंगा कि 12th में पता लगेगा कि हमने 11th में क्या क्या गलत पढ़ा। इंटरेस्ट रिसीव्ड, एक स्टूडेंट ने पूछा है इंटरेस्ट रिसीव्ड क्या होता है, this is called non operating income. अभी मैंने एग्जांपल भी दिया था। चलिए एक और पॉइंट मुझे आपके साथ डिस्कस करना था दोस्तों, वो है, हम यहाँ लिख लेते हैं जरा। आप में से दो बच्चों का कशिश और समीक्षा आपका डाउट था, चैप्टर नंबर 20, इलिस्ट्रेशन नंबर थी 15, चैप्टर नंबर 20 और इलिस्ट्रेशन नंबर 15 यहाँ लिख लेते हैं जरा। बेटा फटाफट सारे बच्चे पेज ओपन कर लें। पेज है 20.35 और इलिस्ट्रेशन नंबर है 15। ये है एक पॉइंट जी। इसके अंदर देखते हैं क्या लिखा है। इसके अंदर सिर्फ एक डेटर वाला पॉइंट है। ये देखो मैं आपको दिखा देता हूं इसके अंदर बच्चों ने क्या पूछा है। इलिस्ट्रेशन नंबर 15 में सन्ड्री डेटर, ये डेटर का पॉइंट है जहां कंफ्यूजन हो रही है। 30,000 के डेटर हैं, उसमें लिखा है including Mohan a dishonoured bill 800। Mohan का एक बिल था जो डिसऑनर हो गया, डिसऑनर होने के बाद वो दोबारा हमारा कौन बन गया, डेटर। तो मोहन का बिल था 800 रुपए। मैं जरा आपको समझाता हूं। टोटल डेटर हमारे हैं 30,000 के, इसके अंदर एक मोहन का बिल था जो डिसऑनर हो गया, और मोहन अब हमारा कौन बन गया, दोबारा से डेटर बन गया 800 रुपए का। तो बताओ बैलेंस डेटर कितने के बचे, बैलेंस कितने के बचे, 29,200। तो ये बैलेंस है और ये है मोहन। मैं यहाँ लिख देता हूँ, this is called balance debtor. अब क्वेश्चन ये है, मोहन का बिल डिसऑनर हो गया था। अब चलते हैं एडजस्टमेंट पर। एडजस्टमेंट, थर्ड एडजस्टमेंट में क्या लिखा है पढ़ते हैं जरा। थर्ड एडजस्टमेंट में लिखा है half of amount of Mohan bill is irrecoverable. Irrecoverable का मतलब डूब गया। मोहन कहता है कि इस 800 में से आधा 400 तो दोस्तों डूब गया, ये तो हो गया बैड डेब्ट्स, ये तो डूब ही गया। अब सर बाकी के 400 का क्या हुआ? पहला दिमाग में क्वेश्चन तो ये होगा बाकी के 400 का क्या हुआ। ये पहला क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए। मैं आपको बता देता हूं, अगर 400 रुपए डूब गए हैं तो आपकी ये 11th class ये मान के चलती है, I repeat 11th class ये मान के चलती है कि भाई 400 तो इररिकवरेबल है, डूब गए, बाकी के 400 पक्का मिलेंगे, मिले नहीं है, मिलेंगे। इसको हम बोलते हैं this is called good debtors, यानी 400 रुपए गुड है, पक्का मिल जाएंगे। 400 रुपए तो डूब गए पर 400 पक्का मिल जाएंगे। अब एडजस्टमेंट आगे चलते हैं, देखना आगे क्या लिखा है। क्रिएट प्रोविजन बनाना है। प्रोविजन कितना बनाना है, 5%। बट प्रोविजन किस पर बनता है? प्रोविजन बनता है डाउटफुल पर। प्रोविजन किस पर बनता है? जिन पर हमें डाउट होता है उसका 5% प्रोविजन बनाना है। और मैं इतनी देर से यही बोल रहा था, 400 तो डूब गए और 400 है बिल्कुल सही, ये पक्का मिल जाएंगे। तो बचे कौन से? बचे ये वाले, ये हैं जिन पे आपको क्या होगा, डाउट। ये है जिन पे आपको डाउट होगा, because ये कौन से हैं, गुड डेटर है। तो जो ये डाउट है इसके ऊपर आप 5% का क्या बनाओगे, provision, provision for doubtful debts. और आप सबको पता है इस प्रोविजन को हम कौन सा प्रोविजन कहते हैं, न्यू प्रोविजन। ये था दोस्तों पॉइंट कि इसको हमें गुड मानना है।
अब मुझे जल्दी से बताइए, क्या आपको ये टेक्निकल सा पॉइंट आप सब बच्चों को समझ आया है? गुड डेटर क्या होते हैं और डाउटफुल डेटर क्या होते हैं? बेटा बताओ मुझे कुछ। समीक्षा आपका था और एक अदिति आपका भी डाउट था, कशिश अरोड़ा का भी डाउट था जी, बताएं जल्दी से मुझे। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं, ये गुड डेटर का क्या मतलब है, 5% प्रोविजन किस पर बनाना है। आराम आराम से चलेंगे तो ये क्लियर हो जाएगा टॉपिक। ये एक अच्छा पॉइंट था। चलिए ये भी हो गया। एक बार बार मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही है मैनेजर कमीशन के ऊपर, मैनेजर कमीशन, इसको भी आज हैंडल कर लेते हैं जरा। मैनेजर कमीशन, ये लो मैं यहाँ लिख देता हूं मैनेजर कमीशन। मैनेजर को जो कमीशन दिया जाता है, पहली बात, मैनेजर को जो कमीशन दिया जाता है हमारे लिए वो एक एक्सपेंस होता है। हमारे लिए क्या होता है, वो एक एक्सपेंस होता है। और आप सबको पता है एक्सपेंसेस हमेशा क्या होते हैं, एक्सपेंसेस होते हैं हमेशा डेबिट। पहले तो ये बताओ, मैंने मैनेजर कमीशन पे कर दिया, मैनेजर कमीशन मैंने नॉर्मली पे कर दिया, बताओ एंट्री क्या होगी। मैनेजर कमीशन हमारा एक एक्सपेंस है, मैनेजर कमीशन एक्सपेंस है, manager commission account debit to cash, मैंने पे कर दिया। कैश का मतलब आपने क्या कर दिया है, पे कर दिया है। और अगर अभी तक पे नहीं करा, पे कर दिया तो कैश आएगा, कैश जा रहा है। बट अगर अभी तक पे नहीं करा, इसका मतलब वो अभी भी क्या है, आउटस्टैंडिंग है। तो या तो कैश आएगा या क्या आएगा, आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग मैनेजर कमीशन। इसका मतलब ये हमारी क्या बन गई, लायबिलिटी। तो मैनेजर कमीशन के ऊपर या तो आप पे कर दोगे, खर्चा है, खर्चा या तो पे करोगे या क्या बनेगा, आउटस्टैंडिंग। जितने भी क्वेश्चंस अभी तक हमने देखे हैं 11th class में, और जो मेरा एक्सपीरियंस है पास्ट 11th class में दोस्तों, हम हमेशा ये ही चल रहा है कि मैनेजर कमीशन आउटस्टैंडिंग है, ये चल रहा है, मैनेजर कमीशन आउटस्टैंडिंग है। तो आपने एंट्री क्या करनी है, manager commission account debit to outstanding manager commission. और उसके बाद खर्चा तो है सर, सारे के सारे खर्चे सारे के सारे खर्चे कहाँ चले जाते हैं? ये बनाया profit and loss account, indirect expense है। सारे के सारे खर्चे कहाँ चले जाते हैं? यहाँ पे आ जाते हैं मैनेजर कमीशन, यहाँ पे सारे खर्चे आ जाते हैं। और आप बच्चों को मैंने बताया था, जल्दी से बताओ इसकी जर्नल एंट्री क्या होगी। मैंने आपको एक आसान तरीका बताया था, P&L में इस एक्सपेंस को डालने की जर्नल एंट्री क्या होगी। P&L क्या हो रहा है बेटा? P&L हो रहा है डेबिट, तो एंट्री बन गई। मैंने आपको ट्रेडिंग अकाउंट की एंट्री सिखाई थी, P&L account debit to manager commission. तो पहले तो आप ये सीखो कि सर एंट्रीज क्या होती हैं। वेरी गुड कशिश सिया। फर्स्ट और सेकंड, पहला खर्चा, दूसरा P&L account to manager commission. ये एक्सपेंस आपने ट्रांसफर कर दिया है। नरेशन जरूर लिखना, being expenses transfer, being expenses transferred to P&L। मैं लिख देता हूं यहाँ पे ट्रांसफर्ड टू P&L। अब इतनी बात तो समझ आ गई, कहानी को आगे लेके चलते हैं। एंट्री आपको क्लियर है। दूसरी चीज, मैनेजर को जो कमीशन दिया जाता है, मैनेजर को जो कमीशन दिया जाता है वो 11th class में हम ये मान के चलते हैं कि वो कुछ परसेंटेज दिया जाता है, और वो परसेंटेज किसका होता है? नेट प्रॉफिट का। मैं जब भी 11th class बोलता हूं तो आप समझ जाया करो कि हम सिर्फ मार्क्स लेने के लिए पढ़ रहे हैं। जब 12th में आओगे तो पिक्चर एकदम क्लियर कर देंगे कि किस तरह से कमीशन दिया जाता है। अभी हम क्या मान के चलते हैं, कमीशन किस पे दिया जाता है? नेट प्रॉफिट पर। नेट प्रॉफिट का कुछ परसेंट हम मैनेजर को देते हैं एज अ कमीशन। और ये नेट प्रॉफिट कैसे निकलेगा? या तो ये नेट प्रॉफिट क्वेश्चन में गिवन होगा, अगर क्वेश्चन में गिवन है तो बहुत आसान, और अगर गिवन नहीं है तो आप सब स्टूडेंट्स को पता है क्या बनाना पड़ेगा। आपको बनाना पड़ेगा P&L account, और P&L account में इधर आती हैं इनकम, इधर आते हैं एक्सपेंस, और उसके बाद लास्ट में आएगा नेट प्रॉफिट। गिवन है तो भगवान को प्रसाद चढ़ाएंगे, और अगर गिवन नहीं है तो हम बच्चे कह रहे हैं प्रसाद वापस ले लेंगे। बेटा अगर गिवन नहीं है तो P&L के अंदर अकाउंट बनाएंगे, इनकम एक्सपेंस, और लास्ट में निकलेगा नेट प्रॉफिट। उसका कुछ परसेंट हम क्या देंगे? कमीशन।
अब इसके अंदर दो एस्पेक्ट्स होते हैं, या तो लिखा होगा बिफोर, आसान तरीका बता रहा हूं विदाउट एनी लॉजिक, या तो लिखा होगा बिफोर या लिखा होगा आफ्टर। बस इन दो वर्ड्स को देख लेना, because अगर हर चीज के लॉजिक के साथ चलोगे तो आपका पेपर डेफिनेटली छूट जाएगा। बेटा पेपर ना छूटे, एक चीज बता दूं आपको, हर चीज के वर्किंग नोट्स रफ वर्क नहीं करना, सब चीजों के वर्किंग नोट्स मत बनाना, पेपर छूट जाएगा जी। In the same way before और आफ्टर में शॉर्टकट सीखो। अगर मैनेजर का कमीशन मान लेते हैं 5% है और लिखा है बिफोर, बिफोर लिखा है तो आपको सिंपल लिखना है 5%, 5/100। और अगर लिखा है आफ्टर तो कुछ नहीं करना, ऊपर वाली चीज नीचे में क्या कर देना, प्लस कर देना। ऊपर वाली चीज नीचे में क्या कर देंगे, प्लस। बस इतना सा काम करेंगे। और इसके साथ साथ हम आते हैं आपके साथ इलिस्ट्रेशन नंबर 14। अभी आपको क्लियर हो जाएगा इलिस्ट्रेशन नंबर 14। आओ जरा मेरे साथ साथ फटाफट। इलिस्ट्रेशन 14 और पेज नंबर है इसका। बेटा अगर आप डाउट्स ज्यादा मेरे से डिस्कस करोगे तो फिर मैं रेक्टिफिकेशन चैप्टर कैसे स्टार्ट कर पाऊंगा। इलिस्ट्रेशन नंबर 14, पेज नंबर है 20.33। इसके अंदर देखते हैं दो केसेस हैं, केस 1 और केस 2। मेरे साथ साथ जरा समझेंगे। केस 1 में क्या लिखा है, manager is allowed a commission on profit. आगे देखो क्या लिखा है, मैनेजर को कमीशन मिलेगा बट क्या लिखा है, बिफोर चार्जिंग सच कमीशन। और केस नंबर 2 में पढ़ो, मैनेजर को कमीशन मिलेगा ऑन प्रॉफिट, क्या लिखा है, आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन। तो दो वर्ड्स मिल गए, बिफोर और आफ्टर, और आपका आंसर खत्म। बिफोर आफ्टर समझ आना चाहिए, आप पढ़ लेते हैं। Profit of the firm ended 31 March, profit आपको दिया हुआ है 21,000। इसका मतलब सर नेट प्रॉफिट आपको क्वेश्चन में गिवन है, नेट प्रॉफिट दिया हुआ है आपको 21,000। तो बढ़िया काम हो गया, आपको क्वेश्चन में नेट प्रॉफिट दिया हुआ है 21,000। आओ जरा आगे, मैनेजर को कमीशन मिलेगा 5%, 5% कमीशन मिलेगा। दो केसेस हैं, दो केसेस हैं। पहला केस है बिफोर, बिफोर में हम कमीशन कैसे निकालेंगे? देखो जरा मैनेजर का कमीशन कैसे निकालेंगे। 5% किसका, 21,000 का, तो ये कमीशन आ गया 1050, खत्म, बिफोर में खत्म। और अगर सर आफ्टर दिया होता, केस नंबर 2 में आफ्टर दिया हुआ है, आफ्टर में आप कैसे निकालोगे, 5 अपॉन में 105 इंटू 21,000, तो ये आ गया 1000, खत्म। तो दोनों केस में बिफोर और आफ्टर में निकाल दिया। ये केस नंबर 1 है, आपके बुक के अकॉर्डिंग केस नंबर 1 है, और ये केस नंबर 2 है। बेटा जिनके एग्जाम्स बाद में है, मार्च के भी एंड में है, और वो बच्चे चाहते हैं कि सर इसके पीछे लॉजिक क्या है, तो वो बच्चे मुझे पर्सनली मैसेज कर देंगे, तो मैं अलग से उनको पीछे लॉजिक बता दूंगा। बट जिनका एग्जाम्स बहुत नियर बाई है वो सीधा शॉर्टकट टेक्निक याद करें बिफोर और आफ्टर की। जी मुझे बताइए क्या आपको मैनेजर कमीशन क्लियर है? बेटा जिन बच्चों के डाउट से जल्दी से बताओ, इस मैनेजर कमीशन is clear? Entries भी सिखा दी। अच्छा 22 को कुछ बच्चों को एग्जाम है। मैं बेटा रेक्टिफिकेशन के लिए मैंने आपको वीडियोस भी भेजी थी और मैं रेक्टिफिकेशन थोड़ा सा स्टार्ट भी करा देता हूं आज। चलिए बेटा अब रेक्टिफिकेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं आपके साथ। रेक्टिफिकेशन, तो ये टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स। मैं थोड़ा स्पीड से पढ़ाऊंगा because ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं और आप सब बच्चे वीडियोस भी देख के रिवाइज कर सकते हैं। रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, इसका मतलब सर पक्का कोई ना कोई एरर होगा, और सबसे अच्छी बात है वो एरर आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, वो बताएंगे क्वेश्चन में गिवन होगा कि भाई ये गलती है, आपको बस क्या करना है, आपको उसको सही करना है, करेक्ट करना है। तो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स के अंदर क्वेश्चन में पक्का गलती होगी और आपको क्या करना है, करेक्ट करना है। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया था अपनी पहली क्लास के अंदर, हमने एग्जाम्पल दिया था 2 + 2 कितने होते हैं, 2 + 2 होते हैं 4। गलती से क्या कर दिया, 2 + 2 गलती से लिख दिया 7।
तो 2 + 2 4 करेक्ट है, गलती क्या कर दी, 2 + 2 7 कर दिया। अब आपको क्या करना है, 7 से 4 में जाना है। ये काम आप सब बच्चों ने करना है 11th class से। 7 से 4 में जाने के लिए आप क्या करोगे, आप 7 के अंदर यानी गलती के अंदर माइनस करोगे 3। जैसे ही आप 3 माइनस करोगे आप कहाँ पहुंच जाओगे, आप पहुंच जाओगे 4 पर। तो ये जो 3 आपने करा है ये this is called rectifying entry. ये होती है आपकी रेक्टिफाइंग एंट्री। ये 3 कैसे आया ये आपको पता होना चाहिए, करेक्ट पोजीशन क्या है, गलती क्वेश्चन ने क्या करी है, और फिर आपको करनी पड़ेगी रेक्टिफाई एंट्री। और इसी के साथ सबसे पहले मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं एक सबसे बड़ी गलती जिसे कहते हैं एरर ऑफ प्रिंसिपल। और मैं कोशिश करूंगा आपको शॉर्टकट्स बताने की। एरर ऑफ प्रिंसिपल, मैंने आपको कुछ इलिस्ट्रेशंस मार्क करी थी रेक्टिफिकेशंस की, आपको बस उतनी ही इलिस्ट्रेशंस करनी है, उसके अंदर सब कुछ कवर हो जाएगा। एरर ऑफ प्रिंसिपल का क्या मतलब होता है? प्रिंसिपल का मतलब अकाउंटिंग एरर। आपको अकाउंट्स की प्रिंसिपल मतलब आपको अकाउंट्स के जो रूल्स होते हैं उनकी नॉलेज नहीं है, अकाउंट्स के रूल्स की नॉलेज नहीं है, उसे कहते हैं एरर ऑफ प्रिंसिपल। जैसे मैं आपको एक रूल बताता हूं। पहला रूल आप सब बच्चों को पता है, कोई भी एक्सपेंस, पहला rule, expense incurred at the time of purchase, expense incurred at the time of purchase of assets. Asset खरीदते टाइम, असेट्स को परचेज करते टाइम कोई भी खर्चा होता है, आप मुझे बताओ क्या वो खर्चा होता है या वो असेट का पार्ट होता है? आप मुझे बताएंगे। कोई भी खर्चा अगर असेट परचेज करते टाइम होता है तो क्या वो एक्सपेंस कहलाता है, क्या वो एक्सपेंस कहलाता है या this is part of asset, part of asset क्या होता है? ये अकाउंट्स का बेसिक रूल है, बताइए जरा, क्या वो एक्सपेंस कहलाता है? सो आंसर is no. वो क्या बन जाता है? वो असेट का पार्ट बन जाता है, पार्ट ऑफ असेट। तो ये पहला रूल है और इस रूल की पक्का गलती करते हैं ये। आइए मेरे साथ साथ पहले मैं आपको आसान तरीका बताता हूं, शॉर्टकट तरीका।
चैप्टर नंबर 16 नहीं, कौन सा चैप्टर है, 18 है बेटा। 18 चैप्टर में आओ मेरे साथ, इलिस्ट्रेशन नंबर 5। सीधा शॉर्टकट मारते हैं, दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। इलिस्ट्रेशन नंबर 5, चलो मैं यहाँ पे आपको करके भी दिखाता हूँ, देखना कि आसान तरीके से हम कर लेंगे। पहली बात, पेपर में क्वेश्चन आएगा तो पक्का वो बताएंगे कि उन्होंने मिस्टेक क्या करी है, मिस्टेक पक्का बताएंगे। Point number 1, wages paid for the construction of office. Construction का मतलब है आपने क्या बनाई है, लैंड एंड बिल्डिंग। बिल्डिंग बनाते टाइम आपने कुछ वेजेस दिए, मजदूरों को दिहाड़ी दी है, वेजेस। खुद बता रहे हैं, अब आगे पढ़ना गलती क्या करी है। डेबिटेड टू वेजेस अकाउंट। दोस्तों ये जो ब्लैक पेन से मैंने अंडरलाइन करी है, उन्होंने खुद बताया है ये गलती है, डेबिट कर दिया वेजेस अकाउंट में। आसान तरीका देखो, खुद कह रहे हैं डेबिट कर दिया वेजेस को, वेजेस को डेबिट कर दिया। अब आप बताओ सही कैसे करूं? सर अगर उन्होंने डेबिट करा है तो आप क्रेडिट कर दो, हो गया सही। बहुत आसान, अकाउंट्स में तो दो ही चीज होती हैं, डेबिट और क्रेडिट। उन्होंने डेबिट किया है तो आप क्रेडिट कर दो, हो गया सही। और ऊपर, अब ऊपर क्या आएगा, इसमें आपको आराम से सोचना है ये क्या चीज थी, कंस्ट्रक्शन ऑफ ऑफिस, इसका मतलब ऊपर आ जाएगा लैंड एंड बिल्डिंग। एक चीज पता चल गई पेपर में तो दूसरी तो आप सब बच्चे समझदार हैं, ये सबसे आसान तरीका है। मैं एक और करके दिखाता हूं आपको। पॉइंट नंबर, मेरे साथ चलते हैं थर्ड पॉइंट पर। थर्ड पॉइंट पे पहले आप सब बच्चे आराम से पढ़ो, थर्ड पॉइंट में क्या लिखा हुआ है। 500 paid for the installation of machine. मुझे समझ नहीं आया ये क्या कह रहे हैं, बट इतना समझ आ गया। आगे गलती बताइए, क्वेश्चन गलती खुद बताएगा। डेबिट कहाँ कर दिया, डेबिट कर दिया वेजेस में। दोबारा से बताओ बेटा, वेजेस में डेबिट कर दिया, आप कैसे सही करोगे? आप बस वेजेस को क्रेडिट कर देना बिना कुछ सोचे समझे। अगर लॉजिक क्लियर है तो बहुत अच्छी बात, अगर नहीं लॉजिक तो सीधा वेजेस को क्या करेंगे, क्रेडिट। और ऊपर पता है किसका नाम आ जाएगा, ऊपर नाम आ जाएगा मशीन का, मशीन अकाउंट डेबिट, खत्म। और चलते हैं आगे, पॉइंट नंबर 4, मशीनरी खरीदी है, मशीनरी खरीदी है 50,000 की। गलती क्या करी, मैंने ब्लैक पेन उठा लिया, पास थ्रू परचेज बुक, दोस्तों परचेज बुक में डाल दी। गलती क्या करी, परचेज बुक। अब पहले ये बताओ परचेज का बैलेंस कौन सा होता है, आराम से बताओ, गलती छोड़ो, पहले बताओ परचेजेस डेबिट होती हैं या क्रेडिट। परचेज का बैलेंस क्या होता है बेटा? परचेज का, वेरी गुड सृष्टि विदुषी जी, सिर्फ रेक्टिफाई एंट्री करनी है। कशिश अरोड़ा, कशिश सचदेवा, सिर्फ रेक्टिफाई एंट्री करना आसान काम, पूरे मार्क्स मिलेंगे, don't worry, shortcut चला देना। तो परचेज क्या होता है, डेबिट होता है। आप खुद बताओ, गलती से डेबिट कर दिया बेटा, गलती से डेबिट कर दिया तो मैं क्या करूंगा, मैं क्रेडिट कर दूंगा। किसको क्रेडिट कर दूंगा, परचेज को। परचेज अकाउंट क्रेडिट कितने का था, 50,000 से। इतना मैंने बता दिया, बाकी अब आपको पता है ऊपर किसका नाम आएगा, ऊपर आ जाएगा मशीनरी का नाम, मशीनरी अकाउंट डेबिट। और आप सब बच्चे बिल्कुल ना घबराएं, क्या सीधा हम रेक्टिफाई एंट्री कर सकते हैं? So answer is yes. आप ये देखो नीचे इन्होंने सीधा रेक्टिफाई एंट्री कर रखी है ग्रेवाल सर ने, तो पूरे मार्क्स मिलेंगे, don't worry. Point number 5 बताओ, अब आप खुद बताना, फर्नीचर बेचा है, मैं ब्लैक पेन उठाता हूं, गलती पे ध्यान दो, गलती बाद में लिखी होगी, पास थ्रू सेल्स बुक। पहले बताओ सेल बुक होती क्या है? सेल बुक होती है credit. Very good, very good Srishti. Sales book होती है क्रेडिट। आप बताओ गलती से क्रेडिट कर दिया, सेल्स को क्रेडिट कर दिया, अब मैं कैसे सही करूं? खुद बताओ, सेल्स को क्रेडिट कर दिया तो मैं कैसे सही करूं? मैं सेल्स को डेबिट कर दूंगा। ये देखो आंसर, सेल अकाउंट डेबिट। बस एक चीज पता चल गई, बाकी तो आप बच्चे खुद ही लिख लेंगे टू फर्नीचर। <clears throat> तो ये होता है error of principle. Accounting rules में गलती करी है, अकाउंटिंग रूल्स में, इसे कहते हैं एरर ऑफ प्रिंसिपल। ये पहली मिस्टेक है। तो इसी तरह से कुछ क्वेश्चंस हैं, आप ट्राई कीजिए, जो मैंने इलस्ट्रेशंस दिए हैं उनको जरूर ट्राई करना। इसके अंदर एक बच्चे का पहले डाउट ले लेता हूं मैं। चलिए पहले हम आपको अनम्यूट कर देते हैं आपके डाउट्स के लिए।
यस बताइए
सर
जी।
सर मुझे ना उसमें प्रॉब्लम आती कि दोनों अकाउंट अफेक्ट होंगे या एक ही अकाउंट अफेक्ट होगा, मतलब वो कैसे पता चलेगा?
कशिश, वो कैसे पता चलेगा? एक तरीका तो ये है कि जो 3-4 हमने क्लासेस ली थी रेक्टिफिकेशन की, वो वीडियोस देख लो। दूसरा तरीका ये है, मैं आपको बताता हूँ, बुक में मैंने कहीं पढ़ा था, ये लिखा है कशिश, पेज नंबर 18.12, ये पढ़ना आप। ये कुछ एरर्स होते हैं जहां पे दो या उससे ज्यादा अकाउंट अफेक्ट होते हैं, ये 4 होते हैं। एरर ऑफ प्रिंसिपल मैंने आपको करा दिया, ये 3 और हैं। एक है लास्ट वाला कंप्लीट ओमिशन, पूरा भूल गए हैं कंप्लीट ओमिशन, तो पक्का आपको पूरी एंट्री करनी पड़ेगी, 2 अकाउंट्स आएंगे। ये एक चीज होती है एरर ऑफ रिकॉर्डिंग और पोस्टिंग इन रॉन्ग अकाउंट। इन दोनों के बारे में हम नेक्स्ट क्लास में भी एक बार डिस्कशन कर लेंगे। अगर आप खुद पढ़ लेंगे तो और इजी हो जाएगा आपके लिए।
एंड सर एक क्वेश्चन था, लाइक जैसे हमने अभी करा old furniture sold for 5000 was pass through sales book, तो सर अगर हमने सेल कर दिया फर्नीचर की तो कैश अकाउंट डेबिट नहीं होना चाहिए?
अगर सेल्स बुक लिखा हुआ है ना आगे, और आपको पता है सेल्स बुक का मतलब होता है क्रेडिट, इसका मतलब हम ये मान के चलेंगे कि आपने फर्नीचर क्रेडिट में ही बेचा था।
Okay sir.
बेटा और किसी बच्चे को डाउट?
एंड सर एक और चीज़ पूछनी सर, इस चैप्टर की थ्योरी के लिए क्या प्रिपेयर करूं?
मैंने अभी नोट्स भेजे हैं आपको रेक्टिफिकेशन के ग्रुप के अंदर, बस वो नोट्स में से थ्योरी लिखी है स्टार्टिंग में, वो पढ़ लेना, types of errors.
Okay sir, thank you sir.
Okay Kashish, और किसी के कोई क्वेश्चंस? सृष्टि, आपका और कशिश का एग्जाम सबसे पहले आ रहा है, एनी डाउट्स? चलिए फिर मैं क्लास अब यहीं पे ओवर करता हूँ, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे आपके साथ रेक्टिफिकेशन के कुछ और questions. Thank you all of you, take care everyone.